वेलकम बच्चो आज जो हम पढ़ने वाले हैं उस चैप्टर का नेम है बच्चो हमारा फ्रिक्शन आज हम आपको फ्रिक्शन के बारे पढ़ाएंगे और यह फिजिक्स की लेसर नंबर 7 कह सकते हैं क्लास 11 के लिए तो फ्रिक्शन किसे कहते हैं इसके बारे हम डिस्कस आज हम डिस्कस करने बाले हैं लेट स्टाट वाट इस फ्रिक्शन एक होता है फ्रेक्शन उससे मेत्प में यूजज करते हैं अगर उसकी तरह ही इसको देखा जाए तो फ्रेक्शन कीन चीज़ों बंता है आपका दो चीजों में फ्रिक्शन होने के लिए निमेरेटर और दोनों कोई जरूरी है और ऐसे ही friction के लिए भी दो सर्फेसों का होना बहुत जरूरी है as like a fraction fraction बनने के लिए कितने चीज़ों का होना चीज़ है दो चीज़ों किसी इसका numerator का और denominator का ऐसे ही fraction भी दो सर्फेसों के द्वारा ही एपलाई होता है यह सिंगल सर्फेस होगी उस पर कोई friction नहीं होगा तो friction करता क्या है एक resistance पैदा करता है जिसको speed को रोकने के लिए यहाँ अब्जेक्ट के motion को रोकने के लिए एक body क्या पैदा करती है बच्चो एक resistance पैदा करती है वही जो resistance है वही क्या कहलाता है वेट आपका friction कहलाता है और जितने force से वो object को रोकेगी वही force होगा बच्चो आपका friction force क्योंकि देखे जो मैं आपको language बता रहा हूँ वो book की language से हट के है अगर book की language समझने हैं यहां friction is defined as the resistance offered by the surface that are contact with each other when they are move over each other जब दो सर्फेसों को एक के उपर एक move कराया जाता है तो एक surface दूसरी surface पर क्या करती है एक resistance पैदा करती है उसी resistance को कहते हैं आप लो बिटा क्या कहते हैं friction कहते है very good समझ गई होगा बच्चा आप यहनि friction किसे कहते हैं फिर समझ लिए जब एक के ऊपर एक मान लिया अभी देखिए एक surface यह है जब इन दोनों को ऊपर नीचे रखकर इन दोनों ऊपर नीचे रखकर क्या है slide move करा जा रहा देखो किस सर्मूव करा रह है रोक रही है अगर रोकती नहीं तो easily क्या होता है इस्मूस रफट जाता भी आपका यह रोक रही है यानि क्या कर रही है एक resistance रुकावट पैदा कर रही है वही रुकावट क्या बच्चों आपका friction कहलाती है that's okay अब आगे पढ़ते हैं हम लोग friction हैं डालके सो नोट कर ल यहीं जब जिस डारेक्शन में बॉडी मूव कर रही है उसके अपोजिट डारेक्शन में क्या होगा friction की डारेक्शन होगी और आगे देखिए friction is used in most of cases जातर केसों में friction is also depend on external factor यहीं फ्रिक्शन action factor से क्या होता है depend होता है action factor depend होता है देखे अब आप समझे जहाँ दिखाया रहेएकर सर्फेस है यदि में कि पैन को कहां लेफट से सर्फेस में ले ले जा रहा ह।भ गे ऑफिस की motion की अब जो नीचे वाली सरफेस है गेन बेट प्रिक्शनल फोर्स कि डायक्शन दूंधने राइट से लेफ्ट में उगे रेट से अलयुक्त कि तो इस चीज को भी नोट कर लेना पहलों वह तो क्या होगा बच्चों आपका फ्रिक्शन हो गया और फ्रिक्शन की डायर डायर दाल दें तो उनके बीच क्या होगा बेटापका फ्रिक्शन कम हो जाएगा ठीक है एसको क्या कर दें चिकना कर दें पेंट कर देंथ तब भी फ्रिक्शन कम हो जाएगा तो यही चीज़े होती है यही चीज़े होती है कि friction is also depend on the external factor आगे बात करते हैं बच्छों हम लोग factors affecting friction factors affecting frictions यानि किन-किन factor पर friction depend करता है या या फिर कौन-कौन से चीज़े friction को affect करती हैं या रखेगा following are two factors on which friction depends इन दो चीज़ों पर friction depend करता है पहले ही on the nature of two surfaces that are in contact that are in contact any friction कि आपको heading note कर लेना है ठीक है पहले जब आपका है on the nature of the two surfaces that are in contact friction उन दो surface ओपर depend करता है जो surface आपके contact में आ रही है यदि one surface क्या होगी smooth दूसरी surface rough होगी तो friction महाँ पर कुछ और होगा दोना surface होगी तो friction maximum होगा और दोना surface क्या होगी smooth होगी तो friction क्या हो जागा बेट आपका खत्म जागे लगबग लिखा friction is depend on the smoothness or roughness of two surfaces they are in contact with each other friction smoothness और roughness पर depend करता है जो surface क्या contact में आ रही है when the surface is smooth surface क्या smooth the friction between two reduce यदि दोनों surface क्या हमारी smooth है तो हाँ पर friction क्या होगा reduce हो जाएगा there is no making interlocking irregular taking place the surface is rough or increases यदि दोनों surface रफ कर दिया जाए तो friction क्या होगा हमारा बढ़ जाएगा अब दूसरी जो फेक्टर है बिटा पर इस पर depend करता है हमारा friction हो है on the force that acting on the surfaces यानि कितना हम external force उस पर लगा रहे हैं ठीक है यह ज़्यादा force लगाएंगे तो friction क्या होदा कम उचला जाएगा अपका कम फोर्स होगा तो friction को ज्यादे ज्यादे फील होगा रिखाया वैन फोर्स एप्लाइड एलांग विद इर्रेगुलारीटी फिक्शन इस इंक्रीजिस एदि इर्रेगुलर फोर्स पर लगाएंगे वोड़ी पर इतना ही रखेंगे कल को करेंगे फिक्शनल के टाइप पढ़ेंगे किसके टाइप फिक्शन होता है थैंक्स पर वंचिंग वीडियो अच्छा लगाओ बच्चों आपको तो आप लाइक कर सकते हैं थैंक्स वर वस विडियो